Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. Friends, आज हम 23 दिसंबर 2022 के करंट अफेयर इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड्स, हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com. यहाँ पर जाकर आप सभी नोट्स और पीडीएफ ले सकते हैं। कल का प्रश्न था जिसका जवाब आप सभी ने दिया, किस देश ने फ्रांस को हराकर फीफा विश्व कप 2022 जीत लिया है? अर्जेंटीना इसका बिल्कुल सही जवाब है। अब हम देखेंगे 22 दिसंबर के रिवीजन क्वेश्चंस। कौन सा देश तेरहवां विश्व व्यापार संगठन मंत्री स्तरीय बैठक 2024 की मेजबानी करेगा? यूएई। पहले पनडुब्बी रोधी जहाज अणाला को कहाँ से लॉन्च किया गया है? चेन्नई। किस राज्य सरकार ने हाल ही में अपनी सभी योजनाओं के लिए आधार कार्ड अनिवार्य किया है? तमिलनाडु। किस केंद्रीय मंत्री ने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए पहला श्योरिटी बॉन्ड बीमा लॉन्च किया है? नितिन जयराम गडकरी। कृषि मंत्रालय द्वारा कहां पर बाजरा खाद्य महोत्सव का आयोजन किया गया है? संसद में। किस देश के फुटबॉलर करीम बेंजेमा ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है? फ्रांस। केंद्रीय इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा भारत का पहला green steel brand Kalyani Ferresta launch किया है? नई दिल्ली। किस देश ने शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों के लिए जवाबदेही को बढ़ावा देने के लिए फ्रेंड्स लॉन्च किया है? भारत। राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? 22 दिसंबर को। भारतीय नौसेना में किस गाइडेड वेपन वाली पांचवी पनडुब्बी को शामिल किया गया है? INS Vagir. First question, कौन सा शहर अर्बन ट्वेंटी सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा? भोपाल, अहमदाबाद, नागपुर या जयपुर? और इसका राइट आंसर होगा अहमदाबाद। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। हाल ही में रिपोर्ट के अनुसार 2021 विधानसभा बैठकों के मामले में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? केरल ने। जियो मार्ट इंडिया 2022 शिखर सम्मेलन का उद्घाटन हाल ही में कहाँ हुआ है? हैदराबाद में। हाल ही में किस शहर ने India stone mart international exhibition के ग्यारहवें संस्करण की मेजबानी की है? जयपुर। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किस शहर में तीसरे लोक मंथन कार्यक्रम का उद्घाटन किया है? गुवाहाटी। किस शहर में वाडा एथलीट बायोलॉजिकल पासपोर्ट संगोष्ठी 2022 का आयोजन किया है? नई दिल्ली।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे संसद के ऊपरी सदन में उपाध्यक्ष पैनल के लिए नामित किया गया है? पीटी उषा, विद्या बालन, हेमा मालिनी, सानिया मिर्जा। और इसका राइट आंसर होगा पीटी उषा। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। हाल ही में किसे नीचे पहल की राष्ट्रीय दूत नियुक्त किया है? दीपा मलिक को। कौन वजन और माप हेतु अंतर्राष्ट्रीय समिति के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले सातवें भारतीय बन गए हैं? वेणुगोपाल। किस देश ने मुख्य चुनाव आयुक्त को आगामी चुनावों के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के तौर पर आमंत्रित किया है? नेपाल। किस पूर्व आईएनएस अधिकारी को चुनाव आयोग का नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है? अरुण गोयल। किस भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ नियुक्त हुए हैं? विनायक गोडस। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय शहर प्रसिद्ध स्थल को यूनेस्को अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? वाडनगर शहर, सूर्य मंदिर मोढेरा, रॉक कट मूर्तियां, उपरोक्त सभी। और इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स उपरोक्त सभी। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में अंकित करने के लिए भारत द्वारा किस नृत्य को नामित किया है? गरबा। कौन से शहर UNESCO global network of learning cities में शामिल हैं? त्रिशूर और नीलांबुर और वारंगल। किस देश के लैंडस्केप गार्डन सीटियो बर्ल मार्क्स को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल का दर्जा दिया गया है? ब्राजील। यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर है अहमदाबाद। हाल ही में किसे यूनेस्को मदनजीत सिंह पुरस्कार 2022 दिया गया है? फ्राका माह इही सुलेम योग। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेलो इंडिया महिला टूर्नामेंट में पहली बार किस खेल को शामिल किया गया है? जिम्नास्टिक, महिला क्रिकेट, ट्रैक साइकिलिंग या फुटबॉल? और इसका राइट आंसर होगा ट्रैक साइकिलिंग। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। किस देश ने हॉकी फाइव एस चैंपियनशिप का खिताब जीता है? इंडिया। चीन को हराकर किस देश ने महिला कांस्टेबल विश्व कप 2022 जीता है? अमेरिका। किस राज्य ने अक्टूबर 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल की मेजबानी करने की घोषणा की है? गोवा। इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम किस भारतीय क्रिकेटर के नाम पर रखा गया है? सुनील गावस्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे counter emergency force kilo force के जनरल ऑफिसर कमांडिंग के रूप में नियुक्त किया गया है? Manoj Pande, major general Mohit Seth, Upendra Dwivedi, Nav Kumar Khanduri.
और इसका राइट आंसर होगा मेजर जनरल मोहित सेठ। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। भारत और किस देश की मित्रता और राजनयिक संबंधों के 75 वर्ष पूरे होने पर डाक टिकट जारी किया गया है? मिस्र। किसने महिला NDA पहले बैच में पहली रैंकिंग हासिल की है? शनन ढाका। किसे राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है? डीवाई चंद्रचूड़। हाल ही में भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन बनी है? लॉस नायक मंजू। भारत की पहली महिला कॉम्बैट एविएटर कौन बनी है? Abhilasha Barak. Next question, Guru Nanak Dev विश्वविद्यालय नैक द्वारा ए ग्रेड प्राप्त करने वाला भारत का एकमात्र विश्वविद्यालय बना। यह किस राज्य में स्थित है? अमृतसर, पंजाब, गुरुग्राम, हरियाणा, जयपुर, राजस्थान, मुंबई, महाराष्ट्र। और इसका राइट आंसर होगा अमृतसर, अमृतसर, पंजाब। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। किसके द्वारा छात्रों और कर्मचारियों की शिकायतों के हल हेतु ई समाधान नामक पोर्टल लॉन्च किया जाएगा? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में किस यूनिवर्सिटी ने भारत में पहला स्थान प्राप्त किया है? आईआईटी बॉम्बे। हाल ही में जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में किस भारतीय संस्थान शीर्ष स्थान पर रहा? भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर। किस राज्य में भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन किया गया? उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, चालू वित्त वर्ष 2022-23 में प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सबसे अधिक नौकरियाँ सृजित की हैं? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, नई दिल्ली, जम्मू कश्मीर। और इसका राइट आंसर होगा जम्मू कश्मीर। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। कहाँ पर चिनाब वाइट वाटर राफ्टिंग महोत्सव शुरू किया गया है? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर नेशनल पैंथर्स पार्टी के किस प्रमुख का निधन हो गया? भीम सिंह। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में 25वां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? जम्मू कश्मीर। भारत का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य हाल ही में कहाँ स्थापित किया जा रहा है? जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? प्रदीप बनर्जी, कबीर सिंह, दिनेश कुमार शुक्ला, मनीष कुमार। और इसका राइट आंसर होगा दिनेश कुमार शुक्ला। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। किसे Indo American chambers of commerce के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ललित भसीन को।
किस भारतीय को कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया है? अनिल अग्रवाल को। किसे भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन के चेयरमैन एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? प्रदीप सिंह खरोला को। डॉक्टर आदर्श विका को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? कुवैत। किसे भारतीय आयुध निर्माणी सेवा के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? संजीव किशोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? 20 दिसंबर, 21 दिसंबर, 22 दिसंबर, 23 दिसंबर। और इसका राइट आंसर होगा 23 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय किसान दिवस। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण दिवस। 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस, 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय दान दिवस, 5 सितंबर को शिक्षक दिवस, 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस, 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे डिजिटल इंडिया अवार्ड्स 2022 में प्लेटिनम आइकन पुरस्कार दिया गया है? Atal innovation mission, smart city mission, राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन, डिजिटल इंडिया मिशन। और इसका राइट आंसर होगा स्मार्ट सिटीज मिशन। आइए देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी योजना के तहत किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार 2021 दिया गया? उत्तर प्रदेश को। किस व्यक्ति को प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? रवि कुमार सागर को। किसके द्वारा लिखित पुस्तक जीते जी इलाहाबाद को वैली ऑफ वर्ड्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ममता कालिया को। किसे Capital Foundation life time achievement award से सम्मानित किया गया? नवीन पटनायक। किस पत्रकार को कोविड 19 राहत प्रयास हेतु जयपुर फुट यूएसए पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दानिश मंजूर भट्ट। आज का प्रश्न है जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। किस अभिनेत्री को पेटा इंडिया के 2022 पर्सन ऑफ द ईयर के खिताब से नवाजा गया है? प्रियंका चोपड़ा, विद्या बालन, सोनाक्षी सिन्हा, माधुरी दीक्षित। अब देखेंगे सामान्य ज्ञान जी के डोज। हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया? तो वेलिस एवं स्टार्लिंग ने। पृथक्करण का नियम किसने दिया? मेंडल ने। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किसने किया? लेमार्क तथा ट्रेविनस ने। जीव विज्ञान के जनक हैं अरस्तु। वनस्पति विज्ञान के जनक हैं थियोफ्रेस्टस। बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ग्रीक से। फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो शैवाल का करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर करना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com. यहाँ पर जाकर आप सभी नोट्स और पीडीएफ ले सकते हैं। Thanks for watching.